जय हिंद दोस्तों, you Job Search YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं एलडीसी एमपी सिंह आपको एक बार फिर मेरे चैनल में स्वागत करता हूँ एक न्यू कैंडिडेट के अपॉइंटमेंट letter के साथ। अभी एक अपॉइंटमेंट letter आया है जो कि Infantry School Mhow का रहने वाला है। वह कैंडिडेट जो काफ़ी दिन से मेरे गाइडेंस में था और उनकी खुद की मेहनत से यह पॉसिबल हो पाया है। इनका कुक ट्रेड से इनका अपॉइंटमेंट letter रहने वाला है। इसलिए मैं आप कैंडिडेट को कहता हूं कि सिक्स मंथ में ज्वाइनिंग भी हो रहा है इन कैंडिडेट का, तो आप हर जो भी डिफेंस के फॉर्म निकलते हैं उनको अप्लाई करें और उनके साथ साथ उनके साथ होने वाली डिफेंस की जितनी भी स्टडी मटेरियल है वो मैं टेलीग्राम ग्रुप पर उपलब्ध है, वहाँ से कोई भी शॉर्टकट नहीं है किसी भी वैकेंसीज का, तो आप अपनी पढ़ाई ज़रूर करें। लेकिन ये बात पक्की है कि आपकी पढ़ाई जो बाहर जी जितनी भी एग्ज़ाम देते हैं उनसे आधा तैयारी आपको इसमें करना होता है। तो इसी के साथ मैं आपको बता देता हूं कि इसमें कंप्लीट वीडियो में कि जो भी कैंडिडेट का अपॉइंटमेंट letter आया है उनका क्या-क्या डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाने हैं और क्या-क्या आपको उसमें प्रोसेस करनी है और मेडिकल सर्टिफिकेट कहाँ से बनवाना है, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। लेवल टू वैकेंसी में सिलेक्शन हुआ है, आप देख सकते हैं इनका प्रोविज़न पीरियड दो साल का रहने वाला है और इनका कोई भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले आपको ज्वाइनिंग दिया जा रहा है। तो आपको क्या-क्या आप देख सकते हैं जो फॉलोइंग अपॉइंटमेंट letter सब्जेक्ट के आधार पर दे पा रहा है। यदि आपका कोई भी शादी किया हुआ है तो एक से ज़्यादा स्पॉन्सर नहीं होना चाहिए और आपको एक्सेप्ट करना होगा कि जो भी फील्ड सर्विस एबिलिटी है उसको एक्सेप्ट करना होगा। साथ में ऑल इंडिया ट्रांसफ़र एबिलिटी को भी आपको एक्सेप्ट करना है। इसमें पीछे आपको दिया गया है स्क्रीन जिसमें अंगूठा और आपको सिग्नेचर करने हैं। ये आप साफ दिया गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विस है जिसमें आपको कहीं भी ऑल इंडिया सर्विस के लिए कहीं भी भेज सकते हैं। साथ ही इसमें जेएल विंग बेलगाम के लिए भी इसमें दिया गया है कि वहाँ पर भी आपको जाना पड़ सकता है। इस कंप्लीट वीडियो में मैं आपको मेडिकल से लेके क्या-क्या डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाने हैं उसकी कंप्लीट मैं जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो पर पूरा कंप्लीट देखें और कहां पर आपको मेडिकल बनवाना है, यदि मेडिकल में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है उसकी कंप्लीट जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं नीचे आपका जो भी डॉक्यूमेंट दिए हुए हैं इसमें साफ दिया गया है कि यदि आपका अपॉइंटमेंट letter में ये डॉक्यूमेंट भेज सकते हैं। इसमें S C, S T, O B C सारे डॉक्यूमेंट आपके जो भी है वो आपको लेके कहीं भी नहीं जाने हैं। ओनली जो आपके डॉक्यूमेंट फॉर्म के साथ अप्लाई किए थे उन्हीं डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन के लिए भेजा जाएगा। आपको ओनली मेडिकल सर्टिफिकेट जो दिए गए हैं साथ में फॉर्म के मैं नीचे देने दिखाने वाला हूं, उनको फॉर्म को भरकर सभी फॉर्म को आपको साथ में जमा करना है। उसकी पांच कॉपी इसमें साफ दिया गया है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। यह टोटल पूरा कंप्लीट थर्टी डेज के अंडर में आपको इसको जमा करना है कंप्लीट डॉक्यूमेंट के साथ।
जो कि जो मेडिकल डॉक्यूमेंट है उनके साथ आपको थर्टी डेज़ के अंडर मतलब सोलह तारीख का आपका अपॉइंटमेंट लेटर है, इसमें आप साफ देख सकते हैं। तो आप 16 अप्रैल तक आपको इसको ज्वाइनिंग करना है। यदि आप इसमें 16 अप्रैल तक ज्वाइनिंग नहीं करते हैं तो आपका इसमें जो भी अपॉइंटमेंट है वो कट कर दिया जाएगा और सेकंड कैंडिडेट जो वेटिंग कैंडिडेट है उसके लिए अपॉइंटमेंट लेटर भेज दिया जाएगा। कई कैंडिडेट उसमें जो अपॉइंटमेंट लेटर आ रहा है उसमें दिखाई दे रहा है स्कूल नंबर अलॉटेड, तो आप एंट्री स्कूल आपको जो आर्मी नंबर है वो अलॉट करेगी, वो लिखेगी। इसमें आपको नीचे दिया गया है सिग्नेचर और आपका थंब, इसमें आपको सिग्नेचर करने हैं और नीचे नीचे सिग्ने आपका थंब के जो भी साथ में मेडिकल सर्टिफिकेट दिए गए हैं उनको आप चेक कर लेते हैं। इनमें क्या क्या भरना है आपको, स्टेट ऑफ नेम या आपका नेम आ जाएगा, फुल के ब्लॉक लेटर में आपको इसमें लिखना है। आपका age and place of birth आपको लिखना है। उसके बाद में आपको कोई स्पेशल डिजीज़ नहीं है या जो भी मेडिकल प्रॉब्लम नहीं है उसके बारे में आपको लिखना है। और आप लास्ट जो वैक्सीनेशन था वो कब लगवाया था उसके बारे में आपको लिखना है। साथ में नीचे आठ नंबर के कॉलम में इसमें आपका फादर्स का एज और लिविंग एंड जो आपकी फादर्स की हेल्थ है उसके बारे में दिया है, फिर ब्रदर्स के बारे में दिया है, मदर्स और सिस्टर के बारे में सबके आपके दिया हुआ है। इसमें कैंडिडेट के सिग्नेचर आ जाएंगे, फिर उसके बाद में मेडिकल अफसर के सिग्नेचर आ जाएंगे। उसके बाद में नीचे का जो फॉर्म दिया हुआ है उसमें आपको खुद का नाम आ जाएगा, उसके बाद में आपका जो पिताजी का नाम है वो आ जाएगा, आप जिसकी स्टेट से है उसके बाद में खुदा वो चीज़ आ जाएगी। इसमें नीचे दो नंबर कॉलम में भी आपका एज महू एज में आने के बाद में उसमें आपका जो ट्रेड है वो आ जाएगा और जो भी आपकी एज है वो आ जाएगी। इसमें बाकी का मेडिकल अफसर इसमें साइन करेगा, वही इसमें भरेगा। आपके गवर्नमेंट सर्वेंट है, आप आप में नीचे होंगे इसके बाद में। उसके बाद में आप देख सकते हैं medical report fitness civilian for the field service. इसमें आपका सीरियल नंबर जो है, स्कूल नंबर है वो आपको नहीं भरना है, रैंक भर सकते हैं और जो आपका नेम है वो भर सकते हैं। इसके बाद में आपका जो भी इसमें दिया हुआ है वो कंप्लीट मेडिकल अफसर से भरवाया जाएगा। यदि किसी भी मेडिकल अफसर से नहीं भरवा पाते हैं या मेडिकल अफसर आपका जो मेडिकल नहीं करवा पाता है कर पाता है तो आप प्लीज़ महू में आके मेडिकल करवा सकते हैं। वहाँ पे सिविल अस्पताल है, वहाँ पे आपका सबका मेडिकल हो जाएगा और सिविल अस्पताल में आपकी एक पर्ची कटेगी तीन सौ रुपये की। उसके बाद में सब जांचें करवाने के बाद में आपका वहाँ के मेडिकल अफसर आपको जांच करवा के कंप्लीट कंप्लीट डॉक्यूमेंट बना के आपको दे दिया जाएगा। तो आप वहाँ पे भी अपना जांच करवा सकते हैं और जिसमें नीचे आपके मेडिकल अफसर के साइन होंगे और ये महू एमपी के जगह आपका जो डेट है वो आ जाएगी। ये कंप्लीट आप देख सकते हैं, इसमें आपकी विजन और जो भी आपकी आई है उसके बारे में यूरिन में जो जांच होंगी वो कंप्लीट जांच करके ही आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बना दिया जाएगा। तो जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं बन पा रहा है और जो कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि जिनके मेडिकल अफसर कोई भी जानकारी नहीं है या मेडिकल अफसर से कोई दूर दूर तक आपका सिविल अस्पताल नहीं है तो आप महू में आके वहीं पर सिविल अस्पताल है, वहाँ पे आप अपना मेडिकल बनवा सकते हैं। और जितना जल्दी आप अपॉइंटमेंट करेंगे, जो भी ज्वाइनिंग करेंगे, उतना ही अच्छा रहेगा आपके लिए। आपको कोई भी डॉक्यूमेंट साथ में नहीं लगाने हैं, बाकी की कंप्लीट आपकी डॉक्यूमेंट है वो वेरिफिकेशन के लिए ज्वाइनिंग के बाद में भेजे जाएँगे। तो आप कंप्लीट पहले ज्वाइनिंग कर लें, कम जो भी डॉक्यूमेंट ले और उसके बाद में ही आप कंप्लीट जानकारी लें। अभी बैंक डिटेल की बात कर लेते हैं तो आपके पास किसी भी बैंक की चेकबुक है और कंप्लीट बैंक का पासबुक है तो आप उस बैंक को फिल कर सकते हैं। यदि बैंक की चेकबुक है नहीं है तो आप यहाँ महू में अपना खाता एसबीआई में खुलवा कर वहाँ से चेकबुक लेकर आप दे सकते हैं। साथ में ही आपको फ़ोटो मिनिमम फोर्टी फ़ोटो, जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो चालीस फ़ोटो आपको साथ में लेकर आना है। जो भी आपके कैंडिडेट हैं और उनके माता पिता की बारह या से पंद्रह फ़ोटो आपको साथ में लेके आना है, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बार बार में आपको उनकी फ़ोटो मांगने के लिए प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अपनी माताजी और पिताजी की बारह बारह पंद्रह पंद्रह फ़ोटो आप साथ में लेके आएँ और ख़ुद की फोर्टी चालीस फ़ोटो अपने साथ में लेके जाएँ, जिससे कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और जो भी मेडिकल के लिए आपके डॉक्यूमेंट है वो कंप्लीट बनाकर साथ में लेके जाएँ और जल्दी से जल्दी ज्वाइनिंग कर लें। कोई भी आपको एनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले नहीं हो रहा है और जितना जल्दी ज्वाइनिंग करेंगे उतना ही आपका सीनियरिटी ज़्यादा लगेगा और उसी दिन से जिस दिन ज्वाइनिंग कर लेंगे पेमेंट चालू हो जाएगा। वहाँ पर क्वार्टर भी अवेलेबल हैं तो आप क्वार्टर भी तुरंत ही मिल जाएँगे और आपकी पेमेंट उसी दिन से चालू हो जाएगी। और यदि कोई आपको दिक्कत है इससे संबंधित तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मैसेज कर सकते हैं, comment कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।